Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम Physical & Chemical Changes जो कि चैप्टर 6 है Class 7 NCERT का, उसके NCERT solutions समझ के अच्छे से इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं। So let's start it. सबसे पहला क्वेश्चन है, classify the changes involved in the following process as physical और केमिकल चेंजेस। ये जितने भी आपको यहाँ पर दे रखे हैं, फोटोसिंथेसिस, डिसॉल्विंग शुगर, इसमें आपको ये बताना है कि कौन सा केमिकल और कौन सा फिजिकल चेंज है। सो फोटोसिंथेसिस, हमने, मैं पहले आपको ये बताती हूँ कि केमिकल चेंजेस वो चेंजेस होते हैं जिसमें एक नई चीज़, न्यू सब्सटेंस बनता है, एंड फिजिकल चेंजेस जनरली वो होते हैं जो कुछ नया सब्सटेंस नहीं बनाते, ठीक है, वापस वो सब्सटेंस आपको आराम से मिल जाता है। तो फोटोसिंथेसिस में आपने देखा होगा कि जो प्लांट होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, इन सब चीज़ों को यूज़ कर कर क्या नई चीज़ बनाता है, ऑक्सीजन एंड कार्बोहाइड्रेट। तो ये केमिकल चेंज है। नेक्स्ट है, अगर आप वाटर में शुगर डाल देते हो और डिजोल्व कर देते हो तो वो एक फिजिकल है या फिर केमिकल है? ऑब्वियसली फिजिकल है, क्योंकि वाटर जब इवेपोरेट हो जाएगा तो शुगर आपको वापस मिल जाएगी, एंड ये प्रोसेस आप बार बार भी कर सकते हो, तो ये फिजिकल चेंज हो गया। नेक्स्ट, अगर आप कोल को जला रहे हो, ये हम पहले ही पढ़ के आ चुके हैं, जब भी किसी चीज़ को जलाते हैं तो गैस निकलेगी, ठीक है, हार्मफुल गैस निकलेगी। अगर ऐसा हो रहा है तो ये केमिकल चेंज होगा। बर्निंग प्रोसेस में मोस्टली जो होता है वो केमिकल चेंज, केमिकल ही होता है। नेक्स्ट है मेल्टिंग ऑफ वैक्स, ये मैं आपको हर जगह बता चुकी हूँ, आप एमसीक्यू वीडियो देखोगे उसमें भी मैंने आपको बताया है, ठीक है। मेल्टिंग ऑफ वैक्स अगर आप कर रहे हो तो वो फिजिकल चेंज है, लेकिन अगर बर्निंग ऑफ कैंडल कर रहे हो तो वो both physical and chemical change है। अभी जब ये क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको इसको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी। नेक्स्ट है beating aluminium to make aluminium foil. जब एल्यूमिनियम फॉइल को बीट करते हो एल्यूमिनियम बनाने के लिए तो भी वो भी फिजिकल चेंज है, ठीक है। अब फूड की जब डाइजेशन होती है तो आपकी जो खाना है वो नई चीज़ों में टूट जाता है, न्यूट्रिएंट्स में टूटता है, एनर्जी में, तो ये भी एक केमिकल चेंज है। एंड बहुत सारे एसिड रिलीजेस होते हैं। नेक्स्ट है state whether the following statement are true. ये जितने भी स्टेटमेंट लिखे हैं इनमें से कौन सा ट्रू और कौन सा फॉल्स है। कटिंग, जब आप cutting a log of wood into a pieces is a chemical change. Wood को काटना एक केमिकल चेंज है? बिल्कुल भी नहीं। वुड, वुड काट ही तो रहे हो ना, उसका शेप चेंज हो रहा है, और हमने ये पढ़ा है कि शेप चेंज होना एक फिजिकल प्रॉपर्टी है, ठीक है। हमने केमिकल प्रॉपर्टीज में तो कहीं नहीं पढ़ा था कि जो शेप, हमने तो वहाँ पढ़ा था कि हीट, लाइट और गैस, अगर साउंड आ रही है तो केमिकल चेंज होता है, इसमें तो ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, तो ये फॉल्स है। Formation of manure from leaves is a physical change. अगर आप पत्तों से मैन्योर बनाते हो तो ये क्या, ये एक फिजिकल चेंज है? बिल्कुल भी नहीं है, कभी फिजिकल चेंज हो ही नहीं सकता। क्योंकि अच्छा एक बात बताओ, लीव से मैन्योर बना लिया तो वापस लीव्स मिलेगा? नहीं मिलेगा, रिवर्सिबल चेंज नहीं है, ये फॉल्स है। आयरन पाइप्स, जो आयरन की पाइप्स होती हैं उनको जिंक से कोट कर दिया जाता है, इसलिए कोट करा जाता है ताकि वो अच्छे रस्ट ना हो पाए।
ठीक है, और अच्छे से कवर हो जाए, तो क्या ये सही है? यस, हम यही करते हैं और ये ट्रू भी है। नेक्स्ट है iron and rust are same substance. Iron और रस्ट दोनों सेम सब्सटेंस होते हैं? नहीं, क्यों नहीं? क्योंकि आयरन जो होता है वो तो आयरन है, बट रस्ट जो होता है उसके अंदर आयरन, ऑक्सीजन और वाटर सब मिला हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है condensation. Condensation of steam is not a chemical change. जब जो स्टीम है उसकी कंडेंसेशन प्रोसेस, कंडेंसेशन क्या होता है? स्टीम है, भाप, भाप वापस से वाटर में बदलेगी, वाटर से वापस भाप में बदलेगी, भाप से वापस वाटर में बदलेगी, वाटर से वापस भाप में, और ये इसको बता रहे हैं केमिकल चेंज। हो सकता है ऐसा? कभी नहीं हो सकता। जो चेंज रिवर्सिबल होता है वो हमेशा फिजिकल होता है, ठीक है। तो इसका आंसर है ट्रू, ये सही बता रहे हैं, ये केमिकल चेंज नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, मेरी जैसे नहीं करना। नेक्स्ट है third, when carbon dioxide is pass through the lime water it turns milky due to the formation of. इसके आंसर आप गेस कर सकते हो, अभी हम इसके आंसर देखेंगे। The chemical name of baking soda is, ये क्वेश्चन तो हर ही जगह पूछा जाए, बहुत फेमस क्वेश्चन है ये। Two methods by which rusting of iron can be prevented are dash and dash. Changes in which only dash properties of substance changes are called physical changes. Changes in which a new substance are formed are called dash changes. तो पहली बात तो कि जब आप कार्बन डाइऑक्साइड को लाइम वाटर के साथ पास करते हो तो वो मिल्की बदल जाता है, ठीक है। मैंने आपको ये नोट्स में बताया था कि एक क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है कि जब कार्बन डाइऑक्साइड को लाइम वाटर के साथ मिक्स करते हो तो वो कौन से दो न्यू चीज़ें बनाता है, मतलब उसमें क्या दो नई चीज़ें होती हैं। सबसे पहले तो वो मिल्की में बदल जाता है, दूसरा उसमें से कैल्शियम कार्बोनेट बन जाता है। Next, chemical name baking soda का होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। दो मेथड जिससे आप रस्टिंग को प्रिवेंट कर सकते हो, आप रस्टिंग होने से बचा सकते हो किसी भी चीज़ को अगर वो आयरन की है। तो पहला है पेंटिंग, दूसरा है गैल्वेनाइजेशन। गैल्वेनाइजेशन वो प्रोसेस होता है जिसके जिसमें आप क्या करते हो, आयरन के ऊपर जिंक की कोटिंग कर देते हो, ठीक है, जिंक की लेयर बिछा देते हो। ओके, तो ये आपने आयरन है, इसके ऊपर आपने जिंक की लेयर बिछा ली, जिसकी वजह से ऑक्सीजन और वाटर इसके अंदर आ ही नहीं सकते। नेक्स्ट है changes in which only physical properties of substance change are called a physical change. कहीं पर भी फिजिकल चेंज आ रहा है तो वो किस वजह से हो रहा है, उसके फिजिकल प्रॉपर्टीज की वजह से। फिजिकल प्रॉपर्टीज जैसे शेप, साइजेस। नेक्स्ट है change in which a new substance are form are called, जिसमें न्यू सब्सटेंस बनते हैं उनको हम क्या कहते हैं, केमिकल चेंजेस। नेक्स्ट है when baking soda is mixed with the lemon juice, जब बेकिंग सोडा को लेमन जूस के साथ मिक्स करते हो तो बबल्स निकलते हैं एंड साथ में गैस भी निकलती है। ये किस टाइप का चेंज है? जब बेकिंग सोडा को लेमन जूस के साथ मिक्स किया जाता है तो बबल तो निकलता है एंड गैस भी निकलता है। और ये हम पढ़ चुके हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़ में कि केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। जब आपका जब आपका गैस निकल रहा है, ठीक है, जब आपके बबल्स फॉर्म हो रहे हैं तो समझ जाओ कि वो एक केमिकल चेंज होता है। This is the chemical change. किस टाइप का चेंज है? Chemical change. इसको एक्सप्लेन करने के लिए एक इक्वेशन ही काफ़ी है। अगर आपको स्कूल में इसको ऐसे लिखवाया है कि when lemon juice is react with the baking soda it will form the carbon dioxide and other substance like bubbles and carbon dioxide, तो आप ये भी लिख सकते हो। सेम इसी को आपने ये प्लस प्लस है ना, इसको आपने रिएक्ट बना लिया है, ठीक है।
ओके, तो जब लेमन जूस को बेकिंग सोडा के साथ मिक्स किया जाता है तो इसमें से गैस निकलती है कार्बन डाइऑक्साइड, और बाकी चीज़ें होती हैं जैसे बबल्स निकल गए, साउंड निकल गई, ठीक है, ये सारी चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट है व्हेन अ कैंडल बर्न, जब कैंडल जलती है, यहाँ पर देखो ध्यान से सुनना, जब कैंडल जलती है तो फिजिकल और केमिकल चेंज दोनों होता है, ठीक है। तो फिजिकल में क्या हो रहा है और केमिकल में क्या हो रहा है ये बताना है, एंड एक और एग्जाम्पल देना है जिसमें दोनों चीज़ें होती हैं, फिजिकल और केमिकल। तो सबसे पहली बात, अगर वैक्स मेल्ट हो रही है तो वैक्स को वापस रोल कर कर उसको वापस कैंडल बनाया जा सकता है, तो वो तो सिर्फ फिजिकल हो गया। लेकिन जब आपको बोला गया है बर्निंग ऑफ कैंडल, तो जब कैंडल जलेगी तो वैक्स मेल्ट नहीं होगा क्या? मेल्ट होगा ना, तो वो हो गया फिजिकल चेंज। तो जब कैंडल बर्न होगी, जब भी आपको कोई बर्निंग ऑफ कैंडल बोलता है तो उसमें दोनों होगा, फिजिकल चेंज। फिजिकल चेंज में क्या होगा, जब आपकी वैक्स मेल्ट हो रही है, एंड केमिकल चेंज में क्या होगा, जब आपकी गैस निकल रही है कार्बन डाइऑक्साइड, वो। अब एक और एग्जाम्पल इन्होंने बोला है तो हम दे देते हैं डाइजेशन ऑफ फूड का। डाइजेशन ऑफ फूड में क्या होता है, physical change is the breaking down of the larger food molecules into the simpler one. इसमें क्या होता है, फिजिकल चेंज क्या हुआ इसमें, जो हमारे खाने जो बड़ा खाना का टुकड़ा होता है वो छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाता है। आप ये भी लिख सकते हो physical change, break down of larger larger आप लिख सकते हो complex substance into simpler substance. Okay, अब केमिकल चेंज क्या हो रहा है, केमिकल चेंज ये हो रहा है कि सबसे पहले तो इसमें एसिड और एंजाइम्स का हाथ है, तो ये तो केमिकल चेंज के लिए काफ़ी है। दूसरी चीज़ ये हो रही है कि एक न्यू सब्सटेंस बन रहा है, जैसे एनर्जी। तो आप ये भी लिख सकते हो the chemical change is the digestion of the food, the chemical change is the digestion of the food in which energy is released. ठीक है, ये हो सकता है। नेक्स्ट है six, how would you show the setting of the curd is a chemical change. दही बनना एक केमिकल चेंज है, ये कैसे बताओगे? ये एक केमिकल चेंज इसलिए है क्योंकि कर्ड को, दही को आप वापस मिल्क नहीं बना सकते हो। ठीक है, the properties of the milk and curds are different, और दोनों की प्रॉपर्टीज भी डिफरेंट होती है। Next, explain why burning of the wood and cutting it into small piece are considered as a two different types of the changes. लकड़ी को जलाना और लकड़ी को काटना दो अलग अलग चेंजेस हैं। लकड़ी को काटना एक फिजिकल चेंजेस है, क्यों? क्योंकि इससे वुड का नेचर चेंज नहीं हो जाता है, मतलब वुड का शेप, साइज, ये सब एकदम से रूप रंग नहीं बदल जाता है, इसलिए। लेकिन अगर वुड को जला दिया जाए तो वो तो पूरी राख में बदल जाएगी, चारकोल में कन्वर्ट हो जाएगी, एंड साथ में सी ओ टू गैस और निकलेगी। तो सी ओ टू गैस जब निकल रही है, कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये हमने पढ़ा है कि एक केमिकल चेंज है। Next the eighth, describe how crystals of the copper sulphates are prepare. Copper sulphate, ये एक क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस पूछा जा रहा है बेसिकली कि कैसे होता है, इस फॉर्म में पूछा जा सकता है, या फिर ये भी पूछा जा सकता है कि डिस्क्राइब क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस। तो क्या होना है, crystals of the copper sulphate are prepared using the crystallization method which is describe follows. ये सारे कर सकते हो आप, नोट्स में मैंने ये सारा बताया था। नोट्स का, इस चैप्टर के नोट्स का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा।
Take a cup full of water in a beaker, एक बीकर में अच्छा सा भर के वाटर आपको लेना है, उसके अंदर डिल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड डालना बहुत ज़रूरी है, ये आप डाल देना, पूरा मत पलटना, थोड़े से ड्रॉप्स डालने हैं बस। फिर उस वाटर को आपको गर्म करना है एंड जब ये बॉईल होना स्टार्ट हो जाएगा तो उसमें कॉपर सल्फेट पाउडर आपको डालते जाना है, मतलब आपको ग्लास रॉड से घुमाते भी जाना है और साथ में उसमें कॉपर सल्फेट पाउडर ऐड भी करते जाना है। और आपको कॉपर सल्फेट पाउडर तब तक डालना है जब तक वो सैचुरेटेड ना बन जाए। सैचुरेटेड क्या होता है, जब तक जो चीज़ आप उसमें डाल रहे हो वो ऐसा स्टेट आ जाए कि वो घुल ही ना पाए। तो कॉपर सल्फेट पाउडर तब तक डालते जाओ, तब तक डालते जाओ, उसको घुमाते घुमाते चलाते चलाते जब तक उसके अंदर कॉपर सल्फेट पाउडर डिजोल्व होना बंद हो जाए। जैसे ही वो एक बार बंद हो गया डिसॉल्व होना, तो समझ लो एक सैचुरेटेड सोल्यूशन बन गया है। फिर आपको क्या करना है, इसको चाइना डिश, चाइना डिश कुछ नहीं होती, कुछ इस तरीके से होती है ये दिखने में, ठीक है। आपको इसमें फिल्टर कर देना, उसको ठंडा होने देना। अब ठंडा होने के बाद the solution should be kept undisturb, इसको अनडिस्टर्ब छोड़ देना, मतलब इसको थोड़ा सा भी टच नहीं करना है। तीन से चार दिन के लिए आप इसको अनडिस्टर्ब छोड़ दो तो आप देखोगे the crystals of the pure copper sulphate separate out, जो क्रिस्टल्स हैं प्योर कॉपर सल्फेट के वो निकल आएंगे बाहर आराम से, बहुत बड़े बड़े अच्छे अच्छे pure. Next, explain how painting of an iron gate prevent it from the rusting. अगर आप आयरन गेट को पेंट कर देते हो तो वो कैसे बचाता है रस्टिंग को? तो रस्टिंग रस्टिंग के लिए क्या ज़रूरी है? Rusting of iron required the contact with the water, मतलब मॉइस्चर एंड ऑक्सीजन। ऐसा नहीं कि पूरा पानी जो है एक बकेट पानी ज़रूरी है रस्टिंग के लिए, ऐसा नहीं है। अगर हवा में थोड़े से भी वाटर के मॉलिक्यूल्स, वाटर के ड्रॉप्स प्रेजेंट हैं तो वो भी चलेगा, रस्टिंग के लिए उतना काफ़ी है, ठीक है। तो रस्टिंग ऑफ आयरन के लिए क्या चाहिए? Rusting of iron requires contact. Contact मतलब इन इनका आपस में संबंध होना चाहिए, जुड़े हुए होने चाहिए, ठीक है। वाटर और ऑक्सीजन दोनों का ही बहुत ज़रूरत होता है। By painting an iron gate, अगर आप एक आयरन गेट को पेंट करते हो तो आप क्या करते हो, we prevent the contact between iron, oxygen and water. आप आयरन के बीच में और ऑक्सीजन एंड वाटर के बीच में एक प्रिवेंशन बना देते हो, ठीक है, उनको प्रिवेंट कर लेते हो एंड इसी वजह से आप रस्टिंग ऑफ आयरन को भी प्रिवेंट कर लेते हो, ठीक है। आपका ये आयरन है, इसके ऊपर आपने पेंटिंग कर दी है तो बाहर ऑक्सीजन और वाटर तड़प रहे हैं, ठीक है, वो अंदर जा नहीं पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपने एक लेयर बिछा दी है जिसकी वजह से एक प्रिवेंशन की लेयर बिछा दी है। Tenth question, explain why rusting of iron object is faster in colder areas than the desert, ठीक है। अगर आपके फ्रेंड एक ऐसे एरिया में रह रही है जैसे केरला साइड में रह रही है एंड आपका एक फ्रेंड जो है वो राजस्थान जगह पे रह रहा है, तो रस्टिंग का किसके घर, किसके घर के पास ज़्यादा जल्दी होगी? ऑब्वियसली कोस्टल एरिया के, कोस्टल एरिया बेसिकली वो होता, वो एरिया होता है जिसके आसपास, आपके घर के आसपास अगर कोई सी वगैरह है, ठीक है, बहुत बारिश वगैरह होती है तो ओके, तो किसके पास, मतलब कोस्टल एरिया में ज़्यादा जल्दी रस्टिंग होगी कि डेजर्ट एरियाज में? क्योंकि आपको अब फिर से वही बात पता है कि rusting of iron required the contact with the water and oxygen, बहुत ज़रूरी है वाटर और ऑक्सीजन का होना रस्टिंग के लिए। तो कोस्टल एरियाज में ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, ठीक है, then comparison to desert.
ह्यूमिडिटी का क्या मतलब होता है? मतलब हवा में थोड़ी सी चिपचिपाहट, ठीक है, बहुत चिपचिप आपको कब लगेगा? जब वाटर में, जब हवा में बहुत ज़्यादा वाटर प्रेजेंट हो, हवा में बहुत ज़्यादा वाटर प्रेजेंट हो, तो अगर ह्यूमिडिटी ह्यूमिडिटी कोस्टल एरियाज में ज़्यादा होती है और वो काफ़ी के है रस्टिंग के लिए, तो हेंस रस्टिंग ऑफ आयरन वहाँ पर फास्टर होता है देन इन डेजर्ट्स। नेक्स्ट है द गैस, जो गैस हम किचन में यूज़ करते हैं उसको हम कहते हैं एलपीजी, जिसका फुल फॉर्म होता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ठीक है। ये हमारा सिलेंडर है, समझ लो ये हमारा सिलेंडर है ए, ठीक है। ये हमारी गैस है जिसके ऊपर गैस जल रही है, इसका है बी, ठीक है। In cylinder it exist as a liquid. जो सिलेंडर में जो गैस होती है ये लिक्विड फॉर्म में होती है एंड जब सिलेंडर से बाहर आती है तो ये गैस में बदल जाती है। तो समझ लो जब ये अंदर है तो हमने इसको चेंज ए नाम दिया एंड जब ये बाहर आई तो हमने इसको चेंज बी नाम दिया। तो ये क्या है, ये क्या है? ये जो प्रोसेस ए है वो केमिकल चेंज है या फिर प्रोसेस बी केमिकल चेंज है या फिर दोनों ही केमिकल चेंजेस है या फिर कोई भी केमिकल चेंज नहीं है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा प्रोसेस बी। अच्छा, प्रोसेस बी क्यों केमिकल चेंज है? क्योंकि एक लिक्विड, एक लिक्विड किस में बदल रहा है? पूरी तरीके से जो गैस है उसमें कन्वर्ट हो रहा है वो, ठीक है। गैस को आप वापस लिक्विड भी बना सकते हो, बट ये किसी चीज़ में आप इसमें हेल्पफुल हो रहा है, इसमें हीट निकल रही है, इसमें लाइट निकल रही है, ठीक है। एंड जिसमें हीट एंड लाइट निकलती है वो उसको केमिकल चेंज ना कहो, ऐसा हो नहीं सकता। तो process B is a chemical change, process A chemical change नहीं है, ठीक है। अगर लिक्विड में भी अगर आपको हीट दिखती, लाइट दिखती तो होता, ठीक है। ऊपर से ये गैस भी नहीं है, ये लिक्विड है। नेक्स्ट है ट्वेल्थ, एनारोबिक बैक्टीरिया। जो एनारोबिक बैक्टीरिया होता है, एनारोबिक बैक्टीरिया क्या होता है? ऐसे बैक्टीरियाज समझ लो जो आपने उनको मिट्टी में आपने सब्जी के छिलके डाल दिए, आपने फ्रूट्स के छिलके डाल दिए, तो मिट्टी में ये जो एनारोबिक बैक्टीरिया प्रेजेंट है, ये, ये बैक्टीरियाज, इनकी खासियत होती है कि बिना ऑक्सीजन के हेल्प से, अभी आप इनको आगे पढ़ोगे, ठीक है, इलेवेंथ चैप्टर की वीडियो भी आप मेरी देख सकते हो। एनारोबिक बैक्टीरियाज क्या करते हैं, इन सबको मतलब ये जितने भी छिलके आपने डाले हैं इन सबको आसानी से तोड़ देंगे, बट ऑक्सीजन की हेल्प से नहीं, बिना ऑक्सीजन की हेल्प से। तो ये जो बिना ऑक्सीजन की हेल्प से काम करते हैं इनको हम एनारोबिक कहते हैं, और जो ऑक्सीजन को लेकर ये सब करते हैं उनको हम एरोबिक कहते हैं। तो एनारोबिक बैक्टीरिया क्या करते हैं, जितना भी एनिमल वेस्ट है वो सब डाइजेस्ट कर लेंगे एंड एक बायोगैस प्रोड्यूस करेंगे, एक बायोगैस ये प्रोड्यूस करेंगे जिसको हमने चेंज ए नाम दिया। एक गैस प्रोड्यूस हो रही है, ध्यान से देखना, ठीक है। अब ये जो बायोगैस है फिर हम क्या करते हैं, इसको बर्न करते हैं, इसको जलाते हैं, ध्यान से सुनना, जला रहे हैं हम इसको, ठीक है, जला रहे हैं और इसको फ्यूल की तरह यूज़ करते हैं। और जब हम इसको फ्यूल की तरह यूज़ करें तो हमने इसको चेंज बी नाम दे दिया है। तो बताओ ये क्या है, प्रोसेस ए केमिकल चेंज है या फिर प्रोसेस बी केमिकल चेंज है या फिर दोनों ही केमिकल चेंज है या फिर कोई भी केमिकल चेंज नहीं है। इसका करेक्ट आंसर है दोनों ही केमिकल चेंजेस है। सबसे पहले में तो गैस प्रोड्यूस हो रही है, पूरा छिलका ही बदल जा रहा है, मतलब एक न्यू सब्सटेंस बन रहा है, और वो न्यू सब्सटेंस भी क्या है, गैस है।
तो ये तो केमिकल चेंज होना पक्का था, चेंज है। अब चेंज बी कैसे हुआ? सिंपल सी बात है कि वो जलाई जा रही है, जलाई जा रही है तो heat and light and new gas तो बनेगी ही ना। ओके, तो ये भी एक केमिकल चेंज है। यहाँ पर हमने अपने NCERT solutions समझ के कंप्लीट किए हैं, ठीक है। आंसर्स आपके, आप चाहे कहीं से भी लिखो, आप चाहे यहाँ से लिखो, आप चाहे अपनी कॉपी से लिखो, नोटबुक नोटबुक से लिखो, आपको इनका मतलब समझ आ गया है। एंड अगर इसी टाइप का कोई और क्वेश्चन भी आएगा तो उसको भी आप सॉल्व कर पाओगे। मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये था, ठीक है। आंसर आप कहीं से कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है, इट्स डजेंट मैटर, क्वेश्चन आपको समझ आना चाहिए। एंड एम सी क्यूज़ की भी लिंक, सब चीज़ की इस चैप्टर की लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगी।
एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना एंड शेयर करना अपने क्लास ग्रुप, स्कूल ग्रुप्स में, जिससे उनको भी ये नोट्स मिल सके एंड हेल्पफुल हो। एंड एक कमेंट तो ज़रूर करना कि आपको वीडियो कैसे लगे, एंड अगर आपका कोई डाउट हो वो भी आप कमेंट कर सकते हो, एंड आपको किस चैप्टर पर कैसी वीडियोस चाहिए वो भी आप मुझे कमेंट कर कर बता सकते हो। एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना एंड इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना, जिसकी वजह से आपको सारी वीडियोस मिलती रहेंगी। Thank you very much.